नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आप सभी ने कई तरह की बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ मेरे से सीख कर बनाई भी है। आज एक और रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, वो है ये बढ़िया सी बहुत ही सिंपल सी पर टेस्ट में इतनी लाजवाब ये बेसन वाली मिर्ची। अब आप सोच रहे होंगे कि मिर्ची है तो बहुत तीखी होगी, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये इतनी टेस्टी मिर्ची लगती है ना, अगर आपने एक बार इसे बना लिया ना, बार बार तो आप डेफिनेटली इसे बनाएंगे। तो उसके लिए आपको चाहिए भावनगरी मिर्ची। अब ये जो भावनगरी मिर्ची होती है ना, इसे काफ़ी लोग मोटी मिर्ची भी कहते हैं। ये जो मिर्ची होती है ना, काफ़ी कम तीखी होती है, समझ लीजिए बस ये तीखी नहीं होती है। ये आपको मिर्ची ले लेनी है, इसे पानी से अच्छे से वॉश कर लेना है और बीच से कट लगा लेना है। पूरा नहीं काटना है मिर्ची को, बस कट लगाना है आधे तक। अब एक गोल बनाना है, उसके लिए आधा कप बेसन, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चुटकी भर जीरा डाल देंगे और यहाँ पर एक चौथाई चम्मच जितना आमचूर का पाउडर चटपटे के लिए, चुटकी भर इसके अंदर हींग डाल दे, एक चम्मच जितना तेल और थोड़ा सा पानी डालने के बाद अच्छे से मिलाएंगे। बिल्कुल थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालना है। और ये जो गोल है ना, एकदम ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और एकदम ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। तो टोटल मैंने इसके अंदर एक चौथाई कप पानी डाला है और देखिए कोई भी बेसन की गुठली नहीं रहनी चाहिए, ना ही ज़्यादा ये गाढ़ा गोल है ना ही ज़्यादा पतला, ऐसा ही होना चाहिए। अब मिर्ची में जो हमने कट लगाए थे उसके अंदर आपको ये गोल को अच्छे से डाल देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से पूरी मिर्ची के अंदर गोल डाल दे। और ये मिर्ची मैं आपको एक बार फिर से बता देती हूँ, इसे भावनगरी मिर्ची कहते हैं या फिर मोटी मिर्ची। ये आपको सब्जी मंडी में काफ़ी आराम से मिल जाएगी और ये काफ़ी कम तीखी होती है, समझ लीजिए एक शिमला मिर्च जैसे होता है ना, बस वैसे ही होती है। अब इसके पैन के अंदर हम डाल देंगे सिर्फ आधी छोटी चम्मच जितना तेल। बहुत ही कम तेल में भी बन जाती है। तेल जैसे गर्म हो जाए ये मिर्ची आपको इस तरह से डाल देनी है और इसे ढककर तकरीबन आपको पाँच से छः मिनट तक पकाना है। पर ध्यान ये रखना है कि इसे एक से दो मिनट में बीच-बीच में ढक्कन को खोल लें और इसे पलटते रहें। एक ही साइड पर आपको पाँच से छः मिनट तक नहीं पकाना है, दोनों तरफ से कुल मिलाकर पाँच से छः मिनट तक पकाना है। तो आपको बीच-बीच में चेक भी करते रहना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बीच-बीच में ढक्कन को खोलकर इस तरह से मिर्ची को पलटते भी रहे ताकि दोनों तरफ से ये अच्छे से पके। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे बीच-बीच में पका लिया था पाँच से छः मिनट के लिए और ये तैयार है बेसन वाली मिर्ची। इसे ऐसे ही खाएं, पराठों के साथ, रोटी के साथ, सभी के साथ ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स बताइएगा कैसी लगी रेसिपी। अच्छी लगी है ना तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.